ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। तो बड़े ही जिज्ञासु मिल रहे हैं, बड़े ही साधक हैं जो पूछते हैं कि गुरुदेव कोई ऐसा मंत्र दीजिए जिससे कि वाक सिद्धि हो जाए। तो जिन्हें पता है उनके लिए ठीक है, लेकिन जिन्हें नहीं पता कि वाक सिद्धि क्या होती है तो उनको मैं बता दूं कि वाक सिद्धि एक ऐसी साधना है जिसकी अगर आप सिद्धि कर लेते हैं तो आप जो कहोगे इस धरा पर वही सब कुछ प्रकट हो जाएगा। अगर आपने कह दिया कि बारिश हो जाए तो वो बारिश हो जाएगी। कुछ लोग इसको जन्मजात ही लेकर पैदा होते हैं, लेकिन इसको अर्जित किया जा सकता है। तो आज मैं आपको एक ऐसा मंत्र बताऊंगा जिससे कि आप माँ भगवती को प्रसन्न कर सकते हैं और वाक सिद्धि आपके कदम चूमेगी। ये इतना आसान नहीं है जितना मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, लेकिन अगर हठी होकर इसका आप साधना करें, आप इसके कुछ ऐसा सोचें कि इसको पाए बिना मैं हटूंगा ही नहीं, तो ये सरलता से आपको, सुगमता से आपको मिल जाएगी। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि आपने दो मंत्र पढ़े और आपको वाक सिद्धि आ गई, तो ये पॉसिबल नहीं है। इसके लिए सालों की तपस्या चाहिए। लेकिन जो हठ योगी हैं वो कहाँ मानने वाले हैं, वो इसको पाकर ही रहेंगे। तो उनको मैं समझा दूं कि इसका जो मंत्र है वो बड़ा ही सरल है। अब आपको करना क्या है कि प्रतिदिन रोज़ सुबह प्रातःकाल जब पाँच बजे हों और थोड़ा अंधकार सा हो और सूर्य देवता धरा पर उदित ना हुए हों, उस समय आप ब्रह्म मुहूर्त में इसका प्रयोग कर सकते हैं। आपको पाँच बजे से लेकर छः सात बजे तक एक भी दिन नागा किए बिना ये जो है आपको इस मंत्र का जाप करना होगा। आप कितनी बार करते हैं, कैसे करते हैं, ये, ये बिल्कुल भी मैटर नहीं करता। जो मैटर करता है वो आप इस पर ध्यान कैसे लगाते हैं, आप बैठते कैसे हैं और आपका जो फोकस है वो कहाँ रहता है, आपका दिमाग कहीं किसी और विचार में तो नहीं रहता। सुबह सुबह प्रातःकाल बिल्कुल एक ऐसा स्थान ढूंढिएगा जहाँ पर आपको कोई डिस्टर्ब ना कर पाए, ना कोई बाइक हो, ना कोई किसी भी तरह का कोई भी जो है आपकी साधना में विघ्न ना नहीं आना चाहिए। बस एक कमरा ले सकते हैं या फिर कोई ऐसी जगह, कोई गुफा जहाँ पर कि आपको कोई डिस्टर्ब ना कर पाए। और अगर आपके पास ध्यान का कोई ऐसा माध्यम हो जिससे कि आप इन सबको नज़रअंदाज कर सकें तो भी इसकी कोई मतलब दिक्कत नहीं आने वाली। बस आपका वो फोकस जो है वो इस मंत्र पे होना चाहिए। ध्यान की मुद्रा में बैठिए, सुरभि मुद्रा में आप बैठ सकते हैं और उसके बाद आपको जो ये मंत्र है इसको लगातार बस इसका गुम्फन होना चाहिए आपके पास। ओम वद वद वागवादिने स्वाहा। इस मंत्र का गुम्फन करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए। और जब माँ भगवती आपके स्वप्न में आए या फिर आपको प्रत्यक्ष दर्शन दे, उसके बाद आपको सवा लाख बार इस मंत्र का जाप करते हुए हवन करना होगा। हवन में आपको पीली राई लेनी है और ला, लाल रंग के फूल लेने हैं। हवन सामग्री में आप जो भी शुद्ध चीज़ें हैं वही रखें। और इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हो triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। ये कीजिए और इसके बाद जो है आपकी साधना जो है वो सफल हो जाएगी और आप एक ऐसी शक्ति के मालिक होंगे जो विरले ही किसी के पास होगी। इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप जा सकते हैं सर स्टॉप्स डॉट कॉम पर। वहाँ पर मैं इसकी डिटेल में आपको वीडियो के साथ आपको इसके डॉक्यूमेंट्स भी मिल जाएंगे। धन्यवाद।